खबर रायपुर से है, जहां मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने निवास कार्यालय में छत्तीसगढ़ प्रदेश राइस मिलर्स एसोसिएशन के पदाधिकारियों और खाद्य और सहकारिता विभाग के अधिकारियों की संयुक्त बैठक ली। मुख्यमंत्री ने प्रदेश में एक दिसंबर से समर्थन मूल्य पर शुरू हो रही धान खरीदी की तैयारियां की समीक्षा की। उन्होंने मिलर्स एसोसिएशन के आग्रह पर कस्टम मिलिंग के लिए राज्य में ऑटो पंजीयन की व्यवस्था तत्काल शुरू करने के निर्देश अधिकारियों को दिए। मुख्यमंत्री से राइस मिलर्स एसोसिएशन के पदाधिकारियों द्वारा धान के उठाव एवं मिलिंग की कार्ययोजना, बारदाने के मूल्य की वृद्धि सहित अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा भी की गई। बैठक में छत्तीसगढ़ राइस मिलर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष कैलाश और महासचिव प्रमोद अग्रवाल, सलाहकार सचिव मोहन लाल अग्रवाल सहित सदस्यों ने मुख्यमंत्री से धान की कस्टम मिलिंग में प्रति क्विंटल प्रोत्साहन राशि वृद्धि का आग्रह भी किया। ज्यादा जानकारी के साथ मेरी सहयोगी सुप्रिया पांडे हमारे साथ रायपुर से लाइव है। सुप्रिया, आज एक दिसंबर है और आज से धान खरीदी भी शुरू हो रही है, इसको लेकर और ज्यादा क्या जानकारी आपके पास?
जी देखिए, एक दिसंबर है और आज छत्तीसगढ़ के विभिन्न क्षेत्रों पर धान की खरीदी की जाएगी। विभिन्न जो किसान हैं छत्तीसगढ़ के वो काफ़ी ज़्यादा उत्साहित नजर आ रहे हैं। तो वहीं छत्तीसगढ़ में आज से समर्थन मूल्य पर धान की खरीदी की जाएगी, जिसकी पूरी तरीके से तैयारी की गई है। तो वहीं अगर हम आपको धान खरीदी के केंद्र की बात करें तो धान खरीदी के जो केंद्र है उनकी भी संख्या बढ़ाई गई है। वहीं प्रदेश के दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे सहकारी समितियों के माध्यम से धान खरीदी होगी। इस साल धान बेचने के लिए बाईस दशमलव जो सिक्सटी सिक्स लाख किसान हैं वो पंजीकृत है। इस वर्ष अट्ठायासी नवीन धान खरीदी केंद्र बनाए गए, यानी कि धान खरीदी के केंद्र में बढ़ोतरी इस बार की गई है। और इसके अलावा लगभग 105 मीट्रिक टन धान की खरीदी का जो अनुमान है वो लगाया गया है। अगर हम पिछले धान खरीदी की बात करें तो पिछले बार नब्बे लाख धान खरीदी, नब्बे लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हुई थी और इस बार 105 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हुई थी। हालांकि सरकार को अभी भी पाँच लाख बारदाने की ज़रूरत है, लेकिन अभी बारदाने की जो आपूर्ति है वो किसानों के माध्यम से किए जाने का जो निर्णय है वो लिया गया है, यानी कि किसानों को 25 प्रतिशत बारदाने की व्यवस्था खुद से ही करनी होगी। उसके बाद सरकार जो है वो भी उन्हें बारदाना उपलब्ध कराएगी। तो तमाम तरह के यहाँ पर बारदाना को जो उपलब्ध कराने की जो व्यवस्था है वो सुनिश्चित की जा रही है। लेकिन अगर हम तैयारियों की बात करें तो तमाम तरह की तैयारियां हो गई है। वही धान का जो अवैध परिवहन ना हो उसके लिए छत्तीसगढ़ के सीमावर्ती जिलों पर चेक पोस्ट भी लगाए गए ताकि अवैध रूप से धान के खपाने की कोशिश छत्तीसगढ़ में ना की जाए।
जी सुप्रिया, देखिए जैसे आपने बताया कि पिछले साल 90 मीट्रिक टन जो है धान खरीदी की गई थी और इस बार 105 वो मीट्रिक टन रखा गया है, तो इससे किसानों को कितनी राहत मिलने वाली है? और मेरा एक और सवाल ये है कि धान खरीदी के समय प्रशासन ने क्या-क्या तैयारियां की हैं जिससे अव्यवस्था ना दिखे?
जी देखिए, तमाम तरह की तैयारी की गई है। जैसे कि आपने कहा कि पिछली बार 90 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हुई थी और इस बार एक सौ तीन लाख मीट्रिक टन धान खरीदी का जो लक्ष्य है वो रखा गया है। इसलिए क्योंकि किसानों की जो संख्या है वो लगातार बढ़ रही है। पिछली बार पंजीकृत किसानों की संख्या जो है वो कम थी और अभी किसानों की संख्या बढ़ी है। इस वजह से इस बार लक्ष्य भी सरकार का ज़्यादा है और इस बार ज़्यादा धान की खरीदी होने वाली है। तो वहीं अगर हम आपको व्यवस्था की बात बताएं तो धान खरीदी केंद्रों में तमाम तरह की व्यवस्थाएं कर ली गई है। चबूतरे बनाए गए हैं धान खरीदी केंद्रों में ताकि किसानों को किसी तरह का जो अव्यवस्था है उसका सामना ना करना पड़े। चबूतरे से ये फायदा भी होगा कि यदि किसी तरह की बारिश होती है तो उससे धान खरीदी सुरक्षित रहेगा। तो तमाम तरह की यहाँ पर व्यवस्थाएं पहले से ही कर ली गई है और अट्ठासी नवीन धान खरीदी केंद्र बनाए गए हैं। तो इस बार और भी नए धान खरीदी केंद्र बनाए गए हैं जहाँ पर पर्याप्त व्यवस्थाएं हैं। तो वही किसानों की भीड़ ज़्यादा ना हो उसके लिए टोकन सिस्टम पहले से ही रखा हुआ है। किसानों को टोकन देकर जो है धान खरीदी केंद्रों पर बुलाया जा रहा है और उस टोकन के माध्यम से उस टोकन में तारीख भी लिखी हुई है, उस किसान उस तारीख पर किसान आकर अपने धान को धान खरीदी केंद्रों पर बेच सकता है।
तो ये बताइए कि प्रशासन ने टोकन सिस्टम भी लागू किया है जिससे कि किसानों को अव्यवस्था का सामना न करना पड़े, क्या इसको लेकर किसान भी पूरी तरह से पालन करेंगे? क्योंकि एक तरह से आप धान खरीदे तो किसान भी उत्सुक हैं अपने धान को लेकर, तो क्या किसान इसका नियम का पालन कर, कर पाएंगे?
जी बिल्कुल, किसान इन नियमों का पालन करेंगे। किसानों को टोकन दे करके उन्हें कहा गया है कि आप इस तारीख पर आइए, आपकी धान खरीदी इस तारीख पर होगी। तो ये व्यवस्था पहले भी की गई थी और इसी व्यवस्था के तहत किसान जो है वो धान खरीदी करते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि जो किसान है वो जिस तरीके से हमने बालोद में हालात देखे, आपने बालोद को हालात, बालोद के हालात को देखकर ये ऐसा कहा होगा, लेकिन जो धान खरीदी केंद्रों की अगर हम बात करें तो किसान इसी व्यवस्था से धान खरीदी केंद्रों पर धान खरीदी करते हुए नजर आए।